त्रेता युग में भगवान श्री राम ने रावण का वध कर कर सत्य पर असत्य की जीत की थी, अधर्मी को नाश कर कर धर्म की स्थापना की थी। और उसी के रूप में हम लोग दशहरा हर एक वर्ष का दहन कर कर इस चीज़ का स्मरण करते हैं कि अगर कोई भी नारी पर क्षति पहुंचाने की कोशिश करता है, कोई विधर्मी बनता है, तो उसे कैसे निपटना चाहिए। समाज में यह संदेश का प्रतीक बना हुआ है। और दशहरा नज़दीक है, जगह जगह पर रावण के पुतले, कुंभकर्ण और मेघनाथ के पुतले बन रहे हैं और उसका विसर्जन, उसका दाहजन होना है दशहरे के दिन। और इसकी तैयारी विभिन्न जगहों पर हो रही है। और कोरोना के दो वर्ष में कहीं ना कहीं ये परंपरा थोड़ी बहुत टूटी है कहीं कहीं, और कहीं कहीं जो बड़े स्तर पर होते थे वहाँ तो हुए, लेकिन छोटे स्तर पर जहाँ होते थे वो परंपरा टूटी है। अभी हम हैं बिहार राज्य के सारण जिले के सोनपुर नगर पंचायत में, जहां पर पहले होता था, लेकिन विगत दो वर्षों में ये कहीं ना कहीं बीच में डिले हो गया, नहीं हो पाया। लेकिन इस बार लंका दहन की, रावण दहन की पूरी प्रक्रिया होने वाली है। अभी मैं हूँ अक्षरा स्कूल के पास में। आइए मैं आपको दिखाता हूँ क्या इस बार जलेगी और क्या होगा, किस प्रकार से होगा और तैयारियाँ किस प्रकार से हो। आप देख सकते हैं वहाँ पर कुछ बनाया जा स्ट्रक्चर, हम जानेंगे कि क्या हो रहा है आखिर में। ये स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, अभी से इसके जो तैयारी है पूरी तरीके से चालू है और आप इस तरीके से हो रहा है। हम जानने की कोशिश करेंगे। ये जो स्ट्रक्चर है अभी फ़िलहाल किसकी बन रही है?
ये रावण की प्रतिमा बन रही है और ये लंबा पचासी फीट का लंबा ये रावण का ये प्रतिमा बन रहा है, जो पिछले कुछ साल से परंपरा बंद था तो पिछले कई वर्षों से हो रहा है, लेकिन पिछले दो साल कोरोना के चलते ये नहीं हो रहा है। और ये आयोजन सोनपुर के सभी धर्म के लोग, सभी जाति के धर्म मिलकर एक आम आवाम के लिए ये आयोजन होता आया है। और सभी सोनपुर के लोग इस अपने भेदभाव को मिटाकर एक मंच पर आकर ये इस बार राम रावण का जो है पचासी फीट लंबा रावण बन, बनने वाला है और एक अशोक वाटिका बनाया जा रहा है।
अच्छा, क्या खास होने वाला है इस वर्ष?
और अशोक वाटिका में जिस तरह सीता का हरण किया करके ले जाकर रखे हुए थे, वो दर्शाने का प्रयास किया जाएगा इस बार। और उसमें खासी बच्चों को मैंने इंजॉयमेंट कराने के लिए, ताकि जितने बड़े संख्या में पूरे सोनपुर के लोग जुटते हैं, तो उसके लिए हुआ कि आधा घंटा पहले ये एक हम जो, जो शिवरात्रि आयोजन कमेटी है, सभी लोग इसमें इन्वॉल्व हैं।
अच्छा, सभी लोग इन्वॉल्व है। मुझे बताइए, कुछ ग्रामीण भी लोग हैं, दो साल कहीं ना कहीं ये जो आयोजन है, सांस्कृतिक आयोजन है और प्रतीक भी है हमारे सनातन धर्म का, अब हो रहा है, कैसा लगेगा?
ये तो बहुत खुशी की बात है कि दो साल कोरोना के कारण ये सब कार्यक्रम हुए नहीं, जो कि काफ़ी फीका रहा। लेकिन इस बार मैं मुनमुन जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने ये बीड़ा को उठाया है। और मैं ये भी चाहता हूँ कि ये जितने बेहतर से बेहतर हो और सोनपुर के लिए एक नाम हो।
अच्छा, अब अभी देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही बड़ा, यह सिर्फ फेस का है, गर्दन तक बना हुआ है और भी गर्दन बढ़ेगा।
बोलिए।
ये मुंह है और ये नाक है और इधर साइड में देखिएगा तो कान वगैरह है बनाया गया और इधर भी स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, हाथ वगैरह पैर वगैरह की सारे स्ट्रक्चर अभी लगातार अभी से ही शुरू हो गया। अभी हमारे साथ कारीगर मौजूद है जो रावण को अभी बनाएंगे। ये बल्कि ब्रह्मा नहीं है लेकिन यहाँ पर ज़रूर ये ब्रह्मा है। आपका नाम क्या हुआ?
बल्ली साहनी।
बल्ली साहनी। कब से रावण ये बना रहे हैं?
जी। रावण बना रहा है लगभग तीस बरस से।
तीस बरस से।
हाँ।
कितना रावण बना दिए?
कोई गिनती है जो कितना बना है लगातार बनता ही रहता है हर साल।
अच्छा, ये पूछता नहीं आप लोगों का काम है क्या?
हाँ।
अच्छा, तो ये जो अभी जो रावण यहाँ बना रहे हैं, कितना समय लगेगा इसमें?
इसमें समय लग जाएगा अभी दस रोज।
दस रोज। और भी कहीं बना रहे हैं क्या?
हाँ समस्तीपुर बन रहा है Sonpur में।
अच्छा, मुझे ये बताइए, कोरोना के समय जो दो साल जो था पिछला, उसमें काम वगैरह मिलता था आप लोगों को?
नहीं उसमें काम नहीं हुआ।
अच्छा, तो ये है बल्ली जी, जो कि रावण के विषय में काफ़ी कुछ जानते हैं, तो इंटरनल पार्ट वगैरह भी जानते थे कितना हड्डी है ये सब।
ये सब तो सब हम लोग जानते हैं।
अच्छा, रावण के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं।
छब्बीस को हड्डी लगता है तेरह दूना छब्बीस।
अच्छा
समझे?
अच्छा, चलिए और भी कुछ लोग आए हुए हैं, कमेटी के लोग हैं।
ठीक।
मुझे बताइए, रावण दहन जब होगा इस बार और दो साल नहीं हुआ है, आ, क्या कुछ लग रहा है अभी, कैसा उमंग है अभी?
काफ़ी उमंग है जनता में सब लोग देखना चाहता है Sonpur के Sonpur के इकलौता प्रोग्राम है ये और काफ़ी भीड़ रहता है। हम लोग बहुत खुश हैं।
आगे की अपडेट मैं दूंगा कि यह कब होगा, टाइमिंग क्या होगी, वो सारी बैठक वगैरह जो भी होगी और डिटेल वगैरह मैं आपको दे दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से बनाई जा रही है लगातार इस चीज़ों को, और ये हमारा सांस्कृतिक धरोहर है जिसे बचाने की आवश्यकता है। कहीं ना कहीं प्रतीकात्मक चीज़ें हैं, हमें आ, सही चीज़ों को देखने को मिल जाता है। देखिए फिर से मैं दिखा देता रहा हूँ, ये काफ़ी विशाल काय बना रहा है। जैसा कि उन्होंने बताया पचासी फीट के आसपास इसकी प्रतिमा की ऊंचाई होगी और अशोक वाटिका बनाया जाएगा जिसमें सीता माता का भी एक प्रतिमा होगा और भी कोई कलाकार हनुमान बनेंगे और सारी चीज़ें होगी। तो वे बड़ी ही व्यवस्थित और भव्य तरीके से मनाने की इस बार योजना है। तो आप बने रहिए और साथ ही साथ मैं भी इस मंच के माध्यम से आपको आमंत्रित करता हूं कि उस दिन आप आइए और इस लोक सांस्कृतिक कार्यक्रम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। तो जय हिंद, जय भारत।